पत्र के लिए धन्यवाद। कार्यक्रम के सभी श्रोताओं को ध्वनि मित्र पाण्डुरंग पुराणिक का नमस्कार। और श्रोताओं, आज इस कार्यक्रम में हमारे साथ हैं स्वस्ति श्रीवास्तव। तो स्वस्ति, आपको भी नमस्कार।
पाण्डुरंग भैया, आपको भी नमस्कार और हमारे सभी श्रोताओं को हमारा प्यार भरा नमस्कार और जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएँ।
बिल्कुल, आज श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व बड़े ही उत्साह, उल्लास और धूमधाम से मनाया जा रहा है। तो हमारी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएँ। और भगवान श्री कृष्ण का चरित्र ऐसा है कि बुराई पर अच्छाई को दर्शाने का जो उनका चरित्र है वो अनुकरणीय है और हम सबको उसका निश्चित रूप से अनुकरण करना चाहिए।
बिल्कुल भैया, बिल्कुल सही कहा आपने।
तो शुभकामनाओं के साथ हम शुरू करते हैं अपना ये कार्यक्रम। बहुत सारे श्रोता जो हमारी बातों पर लगता है गौर नहीं करते हैं, फरमाइश वाले ईमेल इस कार्यक्रम में भेज देते हैं, तो हम उनसे फिर एक बार यही निवेदन करना चाहेंगे कि भाई हमारी बात मान जाइए और इसमें आपकी जो शुभकामनाएँ हैं, जो आपके सुझाव हैं, जो आपकी शिकायतें हैं, वो भेजिए, हमें अच्छा लगेगा।
बिल्कुल, और फरमाइशी गानों के लिए हमारे पास और भी कई कार्यक्रम है, तो हमें लगता है कि आप अपने फरमाइशी गाने उसमें भेजें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि ये कार्यक्रम पूरी तरह से सुझाव के लिए ही है।
बिल्कुल। तो पहला ईमेल आपने किसका चुन लिया है स्वस्ति?
पहला ईमेल जो हमने चुना है वो है बजरडीहा वाराणसी से बदरुद्दीन अंसारी और मड़ियाहू जौनपुर से जमील अहमद शाह का।
ठीक है, क्या लिखते हैं जमील और बदरुद्दीन जी?
सबसे पहले तो इन्होंने रक्षाबंधन और आज़ादी के अमृत महोत्सव की पूरे आकाशवाणी परिवार को ढेर सारी बधाई दी है। तो
तो बिल्कुल हम आपकी बधाई स्वीकार कर रहे हैं और हमारी ओर से भी आपको रक्षाबंधन और राष्ट्रीय पर्व स्वतंत्रता दिवस, स्वतंत्रता का जो अमृत महोत्सव है, उसकी भी ढेर सारी शुभकामनाएँ और बधाई दे रहे हैं। ये जो पर्व होते हैं हमें आपसी भाईचारा, प्रेम और सौहार्द का संदेश देने वाले होते हैं, तो हम इसी संदेश को गले लगाते हुए आगे बढ़ते रहें।
बिल्कुल, और भैया इन्होंने लिखा है कि हाल ही में फ़ोन इन फरमाइश जो कि स्वस्ति श्रीवास्तव द्वारा पेश किया गया, इन्हें बहुत ही पसंद आया।
हम्म।
छः और सात तारीख को इन्होंने सुना था, बहुत अच्छा लगा।
जी।
और इनका कहना है कि और भी बहुत सारे उद्घोषक हैं जिन्हें ये फरमाइशी प्रोग्राम में शामिल करना चाहिए, मतलब उनके द्वारा भी ये कार्यक्रम पेश किए जाने चाहिए, तो अच्छा रहे, अच्छा रहेगा।
हम्म। तो अच्छा लगेगा।
हाँ
अच्छा, तो पहला जो आपने लिखा है कि स्वस्ति श्रीवास्तव द्वारा प्रस्तुत कार्यक्रम हमें बहुत अच्छा लगा, तो स्वस्ति तक आपकी बधाई इस कार्यक्रम के जरिए पहुँच रही है। स्वस्ति स्वीकार कीजिए।
बिल्कुल, तहे दिल से शुक्रिया आपका। और बिल्कुल हम लोग की भी यही कोशिश रहती है कि आपको हमारा कार्यक्रम अच्छा लगे, हम लोग अच्छे से अच्छे तरीके से अपना प्रोग्राम पेश करें आपके लिए।
तो जो और भी उद्घोषक हैं वो भी इस कार्यक्रम में समय समय पर आते रहते हैं और आगे भी आते रहेंगे। अभी आपने स्वस्ति को सुना, सिद्धार्थ सेन भी ये कार्यक्रम लेकर आने ही वाले हैं, तो आप उन्हें भी सुनेंगे।
बिल्कुल। जी।
समय समय पर आपको नए दोस्तों से मुलाकात करने का मौका मिलता रहेगा।
मिलता रहेगा।
आगे क्या लिखते हैं?
आगे लिखा है इन्होंने कि फ़ोन इन कार्यक्रम में जो अभी टुक टुक की आवाज़ आती है उससे थोड़ा डिस्टरबेंस होता है तो अगर वो ठीक हो जाए तो सुविधा रहेगी।
हम्म। भाई देखिए, हमारे हाथ में तो ये है नहीं। अब आपकी शिकायत हमारे पास आई और आ, हमने वो शिकायत आगे विभाग तक पहुँचा दी है, जो टेलीफोन विभाग है। वहाँ से जब ये ठीक हो जाए तो सार्थक हो जाएगा। हमारा प्रयास जारी है।
जी बिल्कुल। और इन्होंने आगे ये लिखा है कि बहुत सारे केंद्रों से अभी भी vividh bharati के कार्यक्रम चल रहे हैं, प्रसारित किए जा रहे हैं, लेकिन जी वाराणसी से अभी मतलब ऐसा नहीं हो रहा है तो इसकी क्या वजह है ये?
हम्म। रिले किए जा रहे हैं। जी।
और इनका ये भी एक कहना है कि पिटारा कार्यक्रम जो आता है उसकी जगह अगर एक घंटे का फ़ोन इन फरमाइश कर दिया जाए तो ये बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि ऐसा बहुत लोगों की डिमांड है, बहुत सारे श्रोता सुनना चाहते हैं।
हम्म हम्म हम्म। vividh bharati के कार्यक्रम हमारे केंद्र से भी यानी 100.6 एफएम पर भी प्रसारित होते हैं, लेकिन वो सुबह 9 से 10, रात को 9 से 10 और दिन में 3 बजे से 5 बजे तक प्रसारित किए जाते हैं और जो हमारे मुख्यालय से हमें निर्देश मिलता है उसका पालन करना होता है।
हाँ इनका कहना है कि हमारा ये संदेश आप प्रसार भारती मुख्यालय तक ज़रूर पहुंचाएँ।
आप जी। तो आपकी बात तो हम लगातार पहुंचाते रहते हैं और आगे जो भी हमें निर्देश मिलेगा उसका हम पालन करेंगे और वो सूचना आप तक भी ज़रूर पहुंचेगी। फिलहाल जो तीन से पाँच बजे तक vividh bharati के कार्यक्रमों को हम रिले करते हैं उसमें कोई परिवर्तन हमें नहीं लगता कि तत्काल संभव है, क्योंकि उसी दौरान आपने लिखा है कि चार से पाँच बजे तक आप हेलो फ़ोन इन फरमाइश कार्यक्रम अपने वाराणसी केंद्र से प्रसारित करें। तो वाराणसी केंद्र से तो हेलो फ़ोन इन फरमाइश कार्यक्रम आप शनिवार और रविवार को बारह बजे से एक बजे तक लगातार सुन ही रहे हैं। फिलहाल ऐसा जो आपने लिखा है हमें नहीं लगता कि वो हो पाएगा, फिर भी आपकी बात हम हमारे मुख्यालय तक पहुँचा रहे हैं। इस मेल के लिए आपको ढेर सारा धन्यवाद दे देते हैं।
जी बिल्कुल और अगला ईमेल अब हमने जो लिया है वो है शिवपुर के असगर अली जी का है।
हम्म। ये भी हमारे बहुत नियमित और पुराने जी।
बहुत ही पुराने जी तो इनका कहना है कि 11 अगस्त को कहकशा कार्यक्रम इन्होंने सुना और उसमें बेहतरीन गजलें प्रस्तुत की गई तो बहुत अच्छा लगा इन्हें और प्रस्तुतकर्ता को ये बधाई देते हैं।
बहुत अच्छा आपको लगा तो हमारा प्रयास भी निश्चित रूप से सार्थक हुआ। 11 अगस्त का प्रसारण जो गज़लें उसमें शामिल थीं वो आपको पसंद आई हैं, तो हम आगे भी प्रयास करेंगे और भी अच्छी अच्छी गज़लें आप तक इस कार्यक्रम के ज़रिए, जो नॉन फिल्मी गीत हैं, जो अलग अलग तरह के कभी कभी मौक़ों के अनुसार हम चुनाव करते हैं, कभी भक्ति संगीत है, कभी गीत हैं, गज़लें हैं, तो आप या पॉप सॉन्ग्स हैं वो भी शामिल होते हैं इसमें, तो आपको बराबर सुनने को मिलते रहेंगे।
जी बिल्कुल।
हाँ, प्रस्तुतकर्ता तक आपकी बधाई हम पहुँचा रहे हैं।
जी, आगे इन्होंने लिखा है कि आपके यहाँ से जो प्रोमो प्रसारित होते हैं उसमें पांडुरंग जी के साथ पुष्पा जी की आवाज़ सुनने को मिली, जिससे पुरानी यादें ताज़ा हुई।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
अरुण जी का भी डीटीएच प्रोमो इन्हें बहुत पसंद आता है, उनकी आवाज़ और अंदाज इन्हें दोनों ही बहुत पसंद है।
हम्म। तो भाई पुष्पा जी की याद तो हमें भी आती रहती है। आ, पुरानी कुछ चीज़ें अभी हमारे पास सुरक्षित हैं और कभी कभी आपको सुनने को मिलती रहती हैं।
जी।
और अरुण जी के लिए तो आपकी जो बधाई है, आपको अच्छा लगता है तो हम इस कार्यक्रम के ज़रिए उन तक पहुँचा देते हैं आपकी बात।
आगे इन्होंने लिखा है कि 10 अगस्त को शास्त्रीय संगीत में इन्होंने बांसुरी वादन सुना, तबले पर संगति भी बहुत अच्छी थी, बेहतरीन थी।
हम्म। जी।
ऐसे ही कार्यक्रम प्रसारित किए जाएँ तो बहुत अच्छा रहेगा।
असगर अली जी को ना शास्त्रीय संगीत कभी कभी अच्छा नहीं लगता है, लेकिन ये अच्छा लगा है जानकर हमें भी बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा। हाँ।
और हम भी कोशिश करेंगे कि अच्छे अच्छे कार्यक्रम शास्त्रीय संगीत में, खासकर इन्हें हम, हमको लगता है कि इन्हें वादन ज़्यादा अच्छा लगता है। तो जब भी वादन आ, मौका मिलता है हम पेश करते रहते हैं।
बिल्कुल।
हमारे बहुत अच्छे अच्छे कलाकार इसमें शामिल होते रहते हैं। आप सुनते रहिए। आपकी आपके जो सुझाव है, आपकी जो कामना है कि अच्छा अच्छा कार्यक्रम हमें सुनने को मिले तो आपको मिलता रहेगा।
जी बिल्कुल, और सबसे अच्छी बात है कि ये सारे ही कार्यक्रम बड़े ध्यान से सुनते हैं और उस पर अपनी प्रतिक्रिया भी देते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
आगे इन्होंने लिखा है कि आरोग्यम कार्यक्रम बहुत ही लाभदायक है, बहुत ही अच्छा लगता है इन्हें, क्योंकि जटिल से जटिल समस्याओं, बीमारियों का भी समाधान इन्हें निःशुल्क मिल जाता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और इसमें निश्चित रूप से पांडुरंग जी बहुत मेहनत करते हैं और इसकी वजह से इन लोगों को बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि सभी की समस्याओं का समाधान इसमें मिल जाता है। तो ये चाहते हैं कि ऐसे कार्यक्रम करते रहें और इसके लिए बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ इन्होंने पांडुरंग जी को दी है। तो
असगर अली जी, निश्चित रूप से आरोग्यम कार्यक्रम एक बहुत ही उपयोगी और जानकारियों से भरपूर होता है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो बहुत अच्छे चिकित्सकों के पास नहीं जा पाते हैं, कई कारण इसके होते हैं।
बिल्कुल।
तो आकाशवाणी का ये प्रयास है और हमारे कार्यक्रम प्रमुख भी इसके लिए लगातार ये हमें मार्गदर्शन करते रहते हैं।
हम्म हम्म।
तो बहुत अच्छे अच्छे चिकित्सक, कुशल चिकित्सक, सुप्रसिद्ध चिकित्सक इसमें आते रहते हैं और अलग अलग विषयों के विशेषज्ञ होते हैं, जैसा कि आपने भी लिखा है। उनके माध्यम से श्रोताओं की जो भी समस्याएँ हैं उनका समाधान, उस बारे में उनको अच्छी सलाह चर्चा के माध्यम से हम देते रहते हैं। आपको कार्यक्रम अच्छा लगता है और हमारा भी ये निरंतर प्रयास रहता है और आगे भी रहेगा कि हम ये कार्यक्रम उतनी ही कुशलता के साथ आप तक पहुंचाते रहें और आपकी समस्याओं का समाधान होता रहे।
मिलता है, बिल्कुल।
आ, जो आपने शुभकामनाएँ दी हैं वो हम सहर्ष स्वीकार करते हुए आपको धन्यवाद प्रेषित करते हैं।
हाँ, इन्होंने बताया है कि इन्होंने पाँचवें माले पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया है और रक्षाबंधन और आज़ादी के अमृत महोत्सव की बधाई देते हैं ये हम सभी लोगों को।
हम्म हम्म। वाह, क्या बात है। पाँचवें माले पर तो हम हमको लगता है कि जो इनका टॉप फ्लोर है, वहाँ पर उन्होंने बहुत बड़ा सा तिरंगा फहराया होगा घर घर तिरंगा अभियान के अंतर्गत।
हाँ बिल्कुल। फहराया होगा तो।
तो जहाँ तक हमें जानकारी है, असगर अली जी एक नौसैनिक हैं, नौसेना में अधिकारी रहे हैं तो बहुत ही खुशी की बात है, राष्ट्र प्रेम झलकता है और हर भारतीय के लिए तिरंगा एक आन बान शान और गर्व का विषय है।
बिल्कुल।
तो हमारी ओर से भी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ, बहुत बहुत बधाई।
बिल्कुल पांडुरंग।
आप दीर्घायु हों और इसी तरह हमसे जुड़े रहें। इस मेल के लिए आपको धन्यवाद।
बिल्कुल। अगला जो मेल है वो है अनिल गुप्ता गोंड और रमा गुप्ता गोंड का।
जी। कहाँ से?
इन्होंने हमें ईमेल भेजा है अशोक विहार कॉलोनी पहाड़िया वाराणसी से।
जी, क्या लिखते हैं?
और इन्होंने सबसे पहले तो रक्षाबंधन और आज़ादी के अमृत महोत्सव की ढेर सारी बधाई दी है।
हम्म, हमारी ओर से भी इनको ढेर सारी बधाई।
तो जी।
राष्ट्रीय पर्व है हमारा और रक्षाबंधन तो भाई बहन के प्रेम का पर्व है।
<laughs> बिल्कुल। आगे इन्होंने लिखा है कि 10 बजे से जय भारती कार्यक्रम आता है और इसी समय vividh bharati से बायोस्कोप की बातें जैसा कार्यक्रम भी बहुत सारे आते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो अगर वो कर दिया जाए, जय भारती की जगह इस तरह के कार्यक्रम पेश किए जाएँ तो अच्छा रहेगा।
हम्म हम्म हम्म। जय भारती कार्यक्रम आकाशवाणी वाराणसी से होता है, जो मीडियम वेव एफएम 100.6 और मोबाइल ऐप पर आता है।
जी।
और बाइस्कोप की बातें पहले हम लोग रिले करते थे, vividh bharati राष्ट्रीय सेवा से आता है।
हम्म। जी।
तो हमारा जो रिले का समय है vividh bharati का नौ बजे से दस बजे तक है सुबह।
हम्म।
तो इसके बाद तो हमारे जो स्थानीय कार्यक्रम होते हैं वो आप एफएम पर सुन पाते हैं। तो फिलहाल तो जो आपका सुझाव है, हमें नहीं लगता है कि उस पर हम अमल कर सकेंगे, क्योंकि हमारे मुख्यालय का जो निर्देश होता है उसका पालन हमारे केंद्र को करना होता है। आ, आपकी बात हम आ, जो संबंधित अधिकारी गण हैं उन तक पहुंचाएँगे। अगर भविष्य में कुछ ऐसा परिवर्तन हुआ तो निश्चित रूप से आपको सुनने को मिलेगा।
जी। जी, और आगे इन्होंने ये लिखा है कि आकाशवाणी के वाराणसी के श्रोताओं में अब दूर दूर के श्रोता भी शामिल हो रहे हैं, मतलब अलग अलग प्रांत से।
हम्म हम्म। जी जी।
तो ये बहुत अच्छा लग रहा है और आप लोग ऐसे ही उत्कृष्ट और मनोरंजक कार्यक्रम पेश करते रहें ताकि हमारे श्रोताओं की संख्या बढ़ते रहे और लोग दूर दूर तक इसे सुन सकें, पसंद करें।
आ, स्वस्ति, देखिए इन्होंने ये लिखा है कि आकाशवाणी वाराणसी के श्रोताओं में इजाफा हो रहा है, दूर दूर के दूसरे दूसरे राज्यों के श्रोता भी शामिल हो रहे हैं।
जी।
तो आकाशवाणी वाराणसी के कार्यक्रम हमें लगता है कि श्रोताओं को पसंद आ रहे हैं, तभी श्रोता इसमें जुड़ रहे हैं।
जी। बिल्कुल।
तो हम आपके सुझाव के अनुसार निश्चित रूप से अच्छे से अच्छे और अच्छे कार्यक्रम पेश करने का प्रयास करते रहेंगे।
करते रहे। बिल्कुल।
और आप हमारे श्रोता हैं तो अनिल कुमार जी, आप हमसे जुड़े रहिए और जो नए श्रोता जुड़ रहे हैं उनको भी हम धन्यवाद देते हुए उनका स्वागत कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, और इन्होंने सारे ही प्रस्तुतकर्ता को ढेर सारी बधाई दी है।
तो हमारी ओर से आपको धन्यवाद और आपकी बधाई सारे प्रस्तुतकर्ताओं तक हम पहुँचा रहे हैं।
जी।
अगला मेल किसका है?
अगला ईमेल है प्रभाकर विश्वकर्मा, इच्छेश विश्वकर्मा का, परसोदा बाजार मिर्जापुर से।
इच्छेश और प्रभाकर क्या लिखते हैं?
इन्होंने लिखा है कि इन्हें कहकशा कार्यक्रम बहुत अच्छा लगता है और इसमें जगजीत सिंह, भूपेंद्र मनहर, राजेंद्र मेहता, पंकज उधास, गुलाम अली, अहमद हुसैन, मोहम्मद हुसैन, मुन्नी बेगम, मलिका पुखराज, बेगम अख्तर की गायकी भी सुनवाई जाए तो बेहतर रहेगा।
जी। तो प्रभाकर जी और इच्छेश जी, आपकी बात से हमें भी बहुत अच्छा लगा कि आपको कहकशा कार्यक्रम बहुत अच्छा लगता है। आप बहुत सारे कलाकार हैं, उनके जो गाए हुए गीत हैं, गज़लें हैं, पॉप सॉन्ग्स हैं, हम आप तक पहुंचाते रहते हैं। जो आपने नामों का उल्लेख किया है, उनके गाए भी हम समय समय पर आप तक पहुंचाते रहते हैं। उनकी गाई रचनाएँ, उन, उनकी गाई गज़लें। आप थोड़ा धैर्य रखिए, आपकी जो लिस्ट है वो हमारे प्रस्तुतकर्ताओं तक हम पहुँचा रहे हैं और उम्मीद है कि आपको निराशा नहीं होगी।
नहीं होगी, जरूर सुनने को मिलेंगे।
बिल्कुल। अगला मेल किसका है?
अगला मेल है जमानिया गाजीपुर यूपी से सुरेश जायसवाल, उर्मिला जायसवाल, दीपक जायसवाल और स्वाति जायसवाल का।
हम्म क्या लिखते हैं?
इन्होंने 19 जुलाई को रात साढ़े नौ बजे सना सलीम द्वारा प्रस्तुत गीतांजलि सुनी, जो इनके दिल को छू गया।
हम्म हम्म। जी।
सना जी के गीतांजलि पेश करने का खूबसूरत दिलकश अंदाज बहुत प्यारा लगा। वास्तव में सबको कमाने की लालसा होती है, लोग अपना घर बार छोड़कर परदेश चले जाते हैं, लेकिन अपने घर की याद हमेशा आती है। आपने बहुत मार्मिक चित्रण माँ पर किया, माँ को बहुत ही खूबसूरत अंदाज में याद दिलाया। ऐसी गीतांजलि बहुत कम सुनने को मिलती है। अच्छी प्रस्तुति के लिए सना जी को हम लोगों की तरफ से बहुत हार्दिक बधाई। 21 जुलाई को रात 10 बजे श्यामा प्रसाद द्वारा प्रस्तुत आपकी पसंद बहुत प्यारा लगा। गीतों का चयन और पेश करने का खूबसूरत अंदाज बहुत प्यारा लगा, इसके लिए श्यामा प्रसाद जी को बहुत बधाई। 22 जुलाई को अरुण भैया द्वारा प्रस्तुत फरमाइशी गीत एक्सप्रेस सुना, जो बहुत प्यारा लगा। सफल प्रस्तुति के लिए अरुण भैया को बहुत बहुत बधाई।
तो सुरेश जी, आपकी बधाई जो भी प्रस्तुत करता है, चाहे वो सना हो, श्यामा प्रसाद हो या अरुण जी हो, सब तक हम पहुँचा रहे हैं। और हमारा ये प्रयास होता है बार बार कहते हैं कि कार्यक्रमों में नयापन हो, कार्यक्रम बहुत अच्छे से अच्छी गुणवत्ता के साथ आप तक पहुँचे, तो हमारा प्रयास सफल हो रहा है। आपने इस मेल के ज़रिए हमारा उत्साहवर्धन किया, बहुत धन्यवाद।
अगला मेल है गांव परसा टोला छत्तीसगढ़ से राजनांदगांव।
जी।
यहाँ से हमें मेल भेजा है ओम प्रकाश मसिया, खुमेंद्र सेलोचिनी और तुषारिणी।
क्या लिखते हैं?
इन्होंने लिखा है 11 जुलाई को शख्सियत कार्यक्रम में डॉक्टर बी के एस संजय से हरेंद्र आजाद की बातचीत, 12 जुलाई में संस्कृत कार्यक्रम में तारकेश्वर झा की वार्ता, 14 जुलाई को वन महोत्सव और बदलता पर्यावरण विषय पर डॉक्टर आलोक कुमार सक्सेना की बातचीत, 15 जुलाई में इनसे मिलिए कार्यक्रम में कीर्तिमान श्रीवास्तव से बातचीत, 16 जुलाई को ओम प्रकाश चौबे का काव्य पाठ, इन्हें बहुत ही अच्छा लगा और इन्होंने बधाई दी है सारे प्रस्तुतकर्ताओं को।
तो ओम प्रकाश मसिया जी, हमारी ओर से भी बहुत बहुत बधाई और बहुत ढेर सारा धन्यवाद। आप सारे कार्यक्रम हमारे बहुत ध्यान से सुनते हैं और उन कार्यक्रमों के बारे में आप, आपके जो विचार होते हैं, जो आपकी प्रतिक्रिया होती है, वो आप हम तक भेजते हैं। हमें बहुत अच्छा लग रहा है। तो स्वस्ति अपने कार्यक्रम का समय बिल्कुल समाप्त हो रहा है, तो श्रोताओं से अब हम विदा लेते हैं, कहते हैं नमस्कार।
नमस्कार।